हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप लोग हमेशा की तरह स्वस्थ होंगे और खुश भी होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको पांच तरह की रुई की बाती बनाने के लिए बताऊंगी। पांच ट्रिक्स है दोस्तों, बहुत ज़्यादा आपको पसंद आने वाला है। अगर आप भी त्योहारों के दिनों में अपने हाथों से रुई की बत्ती बना करके अपने घरों में पूजा अर्चना करना चाहते हैं, दिया जलाना चाहते हैं, क्योंकि तुरंत ही दोस्तों नवरात्रि आने वाली है, दिवाली आने वाली है और इन सारे त्योहारों में दोस्तों बहुत सारे दिए की और बाती की ज़रूरत होती है। तो क्यों ना दोस्तों हम अपने हाथों से अपने घर में बाती बना करके दिया जलाएं। तो चलिए टिप नंबर वन देखते हैं दोस्तों। यहाँ पर मैंने सबसे पहले रुई ले लिया है, क्योंकि रुई के बिना तो बत्ती बन ही नहीं सकता है दोस्तों। उसके बाद मैंने यहाँ इस तरीके का एक पीढ़ा लिया है। लकड़ी का कोई भी पट्टा आप ले सकते हैं, अगर आपके घर में लकड़ी का चकला है तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसके लिए आपको एक पतली सी लकड़ी की ज़रूरत पड़ेगी, जिसके लिए मैंने यहाँ अगरबत्ती लिया है। तो अगरबत्ती का जो मसाला है दोस्तों उसका इस्तेमाल नहीं करना है, हमें केवल इसका जो लकड़ी है उसका ज़रूरत है। इसलिए मैंने जो अगरबत्ती का मसाला है इसे हटा दिया है, बहुत ही आसानी से हट जाती है ये। तो इस तरीके से आपको अगरबत्ती का जो मसाला है हटा देना है और ये जो पतली लकड़ी है इसका इस्तेमाल करना है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, आपको थोड़ा-थोड़ा रुई लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कितना रुई लिया है। थोड़ा सा रुई लेकर उसे आपको लंबाई में फैला लेना है। फिर रुई के बीच में आपको इस अगरबत्ती का जो बत्ती है, लकड़ी है, उसे रख लेना है और उसके ऊपर हाथों को इस तरीके से घुमाना है, रोल करना है और बहुत ही आसानी से दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से रुई की बत्ती बन करके तैयार हो जाती है। एक सेकंड भी नहीं लगता है दोस्तों। आप अपने मन के मुताबिक आपको जितने भी रुई की बत्ती पतली चाहिए, मोटी चाहिए, लंबी चाहिए, उसी के अनुसार रुई लेना है और लंबाई में फैला लेना है। आप पतली पतली रुई की बत्ती बनाएंगे ना दोस्तों, बहुत बढ़िया तरीके से वो जलती है और ज़्यादा धुआं भी नहीं निकलता है, जिससे आपके घरों में ज़्यादा धुआं नहीं फैलेगा, काला काला धुआं ज़्यादा नहीं निकलता है। तो आप कोशिश करें कि पतला पतला रुई की बत्ती बनाएं। शुरू में जब आप एक दो रुई की बत्ती बनाएंगे ना दोस्तों, उसे निकाल थोड़ा सा दिक्कत आएगी, लेकिन दो तीन बत्ती आप बना लेंगे तो बहुत इजी तरीके से ये सड़ सड़ निकल जाता है इस लकड़ी से। आप देख पा रहे होंगे कितना ये इजी तरीके से निकल जा रहा है और पतली पतली रुई की बत्ती बन रही है दोस्तों। बहुत ही इजी ये ट्रिक्स है, एक बार आप ट्राई ज़रूर करिएगा। इसे बनाने में मुझे तो बहुत ज़्यादा मज़ा आता है दोस्तों। और ये ट्रिक छोटे-छोटे बच्चे भी इस्तेमाल कर लेते हैं। तो आपके घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं तो उन्हें भी अगर आप दे देंगे कि ये रुई की बत्ती बना दो तो वो लोग भी बना देंगे। बहुत इजी ये तरीका है। अगर दो लोग मिल करके इस रुई की बत्ती को बनाते हैं ना दोस्तों, तो और जल्दी ये बन जाता है और भी ये इजी हो जाता है। एक जन क्या करेंगे, इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा रुई लेकर के लंबाई में फैलाकर आपको देते जाएंगे। तो आप क्या करेंगे, रुई पर ये लकड़ी रख करके बस आपको रोल कर देना है, हाथों को घुमाते जाना है और ये फटाफट रुई की बत्ती बन करके तैयार हो जाएंगी दोस्तों। बहुत ही इजी और ये हो जाएगा।
मिनटों में ही दोस्तों, बातों ही बातों में आप 100 से 200 रुई की बत्ती बना करके रख सकते हैं। और एक बार आप बना कर देखिएगा दोस्तों, बहुत आपको मज़ा आने वाला है इस रुई को बत्ती को बनाने में, बहुत ज़्यादा आपको मन लगेगा, इससे बिल्कुल भी बोरियत नहीं होती है। आप एक बार बना करके स्टोर करके रख लीजिए और एक साल रुई के बत्ती का इस्तेमाल आप करें। आप देख सकते हैं बातों ही बातों में दोस्तों मैंने यहाँ पर इतना सारा रुई की बत्ती लंबा वाला बना करके तैयार कर लिया है। तो एक बार इस ट्रिक को आप इस्तेमाल करें। तो चलिए दूसरा टिप देख लेते हैं। इसके लिए भी मैंने यहाँ पर रुई लिया है और थोड़ा सा आपको ले लेना है दूध। दूध ठंडा होना चाहिए। अब आपको थोड़ा सा रुई ले लेना है और इस तरीके से चारों तरफ से इसे फोल्ड कर लेना है, मोड़ लेना है, चून जैसा बना करके आप मोड़ लीजिए और थोड़ा सा हाथों में, उंगलियों में दूध लगा करके इस तरीके से जो इसका नोक है दोस्तों, इसे आप ऐंठ करके बना लीजिए। दूध का इस्तेमाल इसलिए होता है दोस्तों, अगर इसी तरीके से हम रुई को इस तरीके से ऐंठते हैं तो रुई जो होता है स्लिप हो जाता है। इसीलिए दोस्तों आपको दूध का इस्तेमाल करना है। दूध की वजह से ये जो गोल बत्ती बन रही है एकदम से टाइट बनती है, जो इसका नोक बनता है दोस्तों एकदम टाइट हो जाता है और ये बत्ती भी गोल हो जाती है। अगर बिना दूध के आप बनाएंगे दोस्तों तो इसका जो नोक है आपस में चिपकेगा नहीं, टाइट नहीं होगा, ये अलग-अलग स्लिप होने लगता है, ये छलकने लगता है। इसके वजह से यहाँ पर हम दूध इस्तेमाल करते हैं। दूध से ये आपस में चिपक जाते हैं और बहुत ही बढ़िया तरीके से ये टाइट हो जाता है। तो बस कुछ नहीं करना है, आपको थोड़ा सा रुई ले लेना है, इस तरीके से चारों तरफ से इसे फोल्ड कर लेना है चून बनाते हुए और उंगली में थोड़ा सा दूध लगा करके इस तरीके से ऐंठ लेना है। आप चाहें तो इस तरीके से हथेली पर रख करके भी ऐंठ सकते हैं या फिर उंगली से पकड़ के भी ऐंठ सकते हैं। आप जैसा कंफर्टेबल आपको लगे उस तरीके से इसे आप बना सकते हैं। घर में आप जब भी खाली बैठे हैं दोस्तों, टीवी देख रहे हैं, तो आपको रुई ले लेनी है और थोड़ी सी दूध ले लेनी है और टीवी देखते देखते दोस्तों मिनटों में ही आप 100 से 200 300 रुई की गोल बत्ती बना सकती हैं। बहुत ही इजी ये तरीका है दोस्तों। और हम महिलाओं को दोस्तों खुद से कुछ काम करके कुछ बचत कर लेते हैं तो हम लोगों को बहुत ज़्यादा खुशी होती है। तो, तो ये देखिए एक आधे मिनट में ही दोस्तों मैंने इतना सारा गोल बत्ती भी बना लिया है। तो चलिए तीसरा टिप देख लेते हैं। इसके लिए भी मैंने यहाँ दोस्तों रुई लिया है। उसके बाद ये जो दूध है इसका भी इस्तेमाल आपको करना है। अब इसमें मैं थोड़ा सा चंदन पाउडर ले रही हूँ। अगर आपके घर में चंदन पाउडर नहीं है तो आप हल्दी पाउडर भी ले सकते हैं। और थोड़ा सा इसमें आपको कपूर की एक जो टिकिया होती है उसे डाल लेनी है। इससे रुई बत्ती जब जलेगी दोस्तों तो बहुत अच्छा खुशबू आती है और बहुत अच्छी तरीके से जलती भी है। इसे आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है।
और जिस तरीके से मैंने गोल वाला सफ़ेद बत्ती बनाया है दोस्तों, सेम उसी तरीके से आपको यहाँ पर भी रुई की गोल बत्ती बनानी है। केवल अंतर इतना होगा कि ये जो रुई की बत्ती है दोस्तों, कलरफुल है, तो आपको सेम प्रोसेस यहाँ भी इस्तेमाल करना है। और ये जो रुई की बत्ती मैं बना रही हूँ दोस्तों, इसमें मैंने चंदन पाउडर डाला है। तो जब ये जलती है ना दोस्तों रुई की बत्ती घी के साथ, इतना बढ़िया आती है स्मेल, आपके घर में बहुत पॉजिटिविटी फैल जाएगी दोस्तों, बहुत अच्छा इसका सुगंध होता है। तो एक बार इस तरीके से चंदन पाउडर डाल करके आप गोल रुई की बत्ती बनाइएगा, आपके घर में इतना सुंदर खुशबू फैल जाएगी दोस्तों, बहुत बढ़िया लगता है, आनंद आता है। इसी तरीके से कोई भी रंग का आप रुई बत्ती बना सकते हैं, लाल, हरा, पिंक, पीला, कोई भी। तो चलिए टिप नंबर चार देख लेते हैं। यहाँ पर भी मैंने रुई लिया है दोस्तों, और वही जो मैंने दूध को बनाया था चंदन पाउडर डाल करके, उसी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, रुई ले लेनी है और इसे लंबा फोल्ड करना है। और दोनों हाथों में आपको ये जो दूध मैंने बनाया है चंदन वाला, इसे दोनों हाथों में लगा करके इस तरीके से आपको रुई को घुमाना है। दोनों तरफ से आपको इसे नोक बनाना है। तो आप देख सकते हैं जो दोनों हाथों की उंगलियां हैं दोस्तों, इस तरीके से आपको घुमाना है, ऐंठना है, रुई की दोनों तरफ से नोक बनाना है। कई जगहों पर दोस्तों हम लोग पंचमुखी दिया जलाते हैं या सातमुखी दिया जलाते हैं या चारमुखी दिया जलाते हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, अलग-अलग बत्ती दिए में डाल करके चार बत्ती डालनी पड़ती है, पांच बत्ती डालनी पड़ती है, तब हम पंचमुखी दिया बनाते हैं। अगर इस तरीके से दोनों हाथों की दोनों उंगलियों को आपको घुमाने नहीं आएगा दोस्तों, तो आप क्या करें, दोनों तरफ के एक एक बार करके नोक बना लीजिए। एक हाथ में आप ये जो दूध है उसे लगा लीजिए और बारी बारी से दोनों तरफ रुई की बत्ती में नोक बना लीजिए। तो इस रुई के बत्ती को बनाने के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको दो तरीके बना दिए हैं, आपको जो कंफर्टेबल लगे आप बना सकते हैं। अब क्या बता रही थी मैं दोस्तों पंचमुखी दिया के बारे में। तो हम क्या करते हैं, अलग-अलग रुई की बत्ती डाल करके पंचमुखी दिया जलाते हैं। तो आज मैं आपको बहुत ही इजी तरीका बताऊंगी दोस्तों, आपको अलग-अलग से रुई की बत्ती एक दिया में डाल करके पंचमुखी दिया नहीं बनानी पड़ेगी। आपको क्या करना है, ये जो बत्ती मैंने आपको बताया है, पांच बत्ती को इकट्ठा ले लेना है और एक नोक को एक साथ पकड़ लीजिए और हाथों में आप दूध को लगा करके, और आपने देखा जैसे मैंने घुमाया है इस तरीके से घुमा करके इसका एक नोक को साथ में मिला लेना है। अब ये बहुत बढ़िया पंचमुखी रुई की बत्ती बन करके तैयार हो गई है दोस्तों। कहीं भी आपको पंचमुखी दिए जलाने हैं तो इस तरीके से रुई की बत्ती बना करके आप जला सकते हैं। इसी तरीके से आप सात मुखी, चार मुखी, कितने भी बत्ती का दिया जलानी हो दोस्तों आप बना करके जला सकते हैं।
तो ये देखिए कितने बढ़िया तरीके से ये जल रहे हैं। तो चलिए टिप नंबर पाँच देख लेते हैं। दोस्तों, जब नवरात्रि आती है या कोई भी पूजा ऐसा होता है जहां हमें अखंड दिया जलानी होती है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इस तरीके का जो मौली धागा होता है कॉटन का, इसका हम बाती बनाते हैं अखंड दिए के लिए। लेकिन जब भी हम बनाते हैं दोस्तों, तो इसे बनाने के लिए दो लोगों की ज़रूरत होती है। अगर हम घर में अकेले होते हैं तो इसे बनाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। तो आप क्या करें दोस्तों, इस तरह के जो हमारे घरों में तलने के लिए जो झारा होता है उसका इस्तेमाल यहाँ पर कर लीजिए। आसानी से आप अखंड दिए के लिए बत्ती बना सकते हैं। आपको क्या करना है, ये जो धागे हैं, मौली धागा है, इसका एक छोर को झारे में बांध दीजिए, जैसा कि मैंने यहाँ पर बांधा है। और आपको क्या करना है, ये जो मौली धागा है इसको आप जितना आपको लंबाई चाहिए उसी के अनुसार आप चार बार इसे मोड़ लीजिए, मोटा कर लीजिए। उसके बाद एक छोर जो इसका है आपको झारे में बांध लेना है और इस तरीके से आप देख सकते हैं हाथों से आपको इसमें ऐंठन चढ़ाना है। इस तरीके से जब आप ऐंठन चढ़ाएंगे ना दोस्तों, बहुत बढ़िया आपका जो अखंड जोत के लिए बाती है तैयार हो जाता है। तो कुछ नहीं, आपको हाथों को इस तरीके से करना है और जितना ज़्यादा इसमें ऐंठन आप चढ़ाएंगे ना दोस्तों, उतना ही बढ़िया आपका अखंड दिए के लिए बत्ती बन करके तैयार हो जाएगी। जब इसमें पूरी तरीके से ऐंठन चढ़ जाएगा, ऐंठन लग जाएगा, तब आपका ये जो झारा में आपने जो छोर बांधे हैं उसे आप निकाल लीजिएगा, खोल लीजिएगा। उसके बाद ये दोनों छोर को आपको आपस में मिला देनी है और एक बार इस तरीके से आपको इसे खींच करके टाइट कर लेनी है। बस तुरंत ही आपका अखंड जोत के लिए जो बत्ती है बन करके अकेले ही इसे आप रेडी कर सकते हैं दोस्तों। तो मैंने यहाँ पर आपको छोटा ही अखंड दिए के लिए बत्ती बना करके दिखाया है। आप अपने हिसाब से जितना बड़ा आपको बनाना हो आप बना सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैंने आपको पांच तरीके के बत्ती बनाना बताया है। कोई भी टिप आपको पसंद आया होगा दोस्तों तो एक लाइक करके मुझे मोटिवेट ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा।